सूप्रभाद बच्चों कैसे हैं आप सब आशा करती हूँ आप सब ठीक होंगे मैं हूँ आपकी नमरता मैं आज मैं आपको व्यंजन चौ से डर लिखना सिखाऊंगी तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं व्यंजन चौ से डर कैसे लिखते हैं बच्चो सबसे पहले हम one sleeping line बनाएंगे फिर इसको turn करेंगे फिर one standing line बनाएंगे और one sleeping line बनाएंगे यह आपका कौन सा अक्षर हो गया? چ, चलिए अब देखे हैं इसके बाद कौन सा अक्षर आता है? इसके बाद आता है? छ, तो चलिए देखते हैं कैसे बनाएंगे छ, one small standing line, one time curve, second time curve and turn, ये आपका कौन साक्षर हो गया, छ, चलिए अब इसके बाद कौन साक्षर आएगा, ज, one standing line, one sleeping line and turn and one small sleeping line, ये आपका कौन साक्षर हो गया, ज, अब इसके बाद कौन साक्षर आता है, ज, तो चलिए देखते हैं, one small standing line, one time turn, second time turn and one small sleeping line and one standing line and one more sleeping line, ये आपका कौन साक्षर हो गया, ज, तो चलिए, इन अक्षरों को फिर से हम लिखते हैं, ज, one sleeping line turn, one standing line and one sleeping line, ज, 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 one small standing line, one time curve, second time curve and turn and one sleeping line, ज, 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 यह आपका कौन सा लेटर हो गया जह लिए अब देखते हैं जह के बाद कौन सा अक्षर आता है जह के बाद आपका कौन सा अक्षर आता है यह बन टाइं कर वन स्लिपिंग लाइन एन वन स्टैंडिंग लाइन एन वन स्लिपिंग लाइन यह आपका कौन सा अक्षर हो गया यह अब यह के बाद कौन सा अक्षर आता है त, वन स्मॉल स्टैंडिंग लाइन, वन टाइम, त, एन वन स्लिपिंग लाइन, यह आपका कौन सा अक्षर हो गया, त, तो चलिए आप इसके बाद देखते हैं, कौन सा अक्षर आता है, त, वन स्टैंडिंग लाइन, एन वन स्लिपिंग लाइन, यह आपका कौन सा अक्षर हो गया, त, अब चलिए इसके बाद देखते हैं, कौन सा अक्षर आता है, त, वन स्टैंडिंग लाइन, वन टाइम टाइम, सेकेंड टाइम टाइम, एन वन स्लिपिंग लाइन, यह आपका कौन सा अक्षर हो गया, त, हाँ तो चलिए अब इसको फिर से दो राते हैं एक बाप फिर से हम इसे लिखेंगे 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 लि One time turn, second time turn and one slipping line. Duh. Dhanyavad.